आगरा में कुर्सी गुदाम में भयंकर आग लग गई आग पुझाने के लिए दस दमकलों ने काफी मशक्कत की लेकिन काम्याबी नहीं मिलने पर एफ़ोर्स की दमकलों का सहारा लेना पड़ा हाला कि कुछ दिर पहले बारिश ने दमकल कर्मियों को राहत दी और कर्मी गुदाम के अंदर दाखिल हो सके अभी नुकसान का अंदाजा नहीं लग सका है वहीं आग के कारण भी पता लगाए जा रहे हैं आगरा के शाहदरा में कमला नगर निवासी पवन कुमार अगरवाल का प्लास्टिक का गुदाम है आग पर काबू पाने में असफल होती दिखी इसके बाद एरफोस की दमकल बुलाए गए आग को दस बज़े तक बुझाने में जब सभी नाकाम रहे तो इंददेव महरमान हुए और दमकल कर्मियों का काम आसान कर दिया बारिश के चलते आग की लपते कुछ शान्त होई और दमकल कर्मियों ने गेट तोड़कर अंदर प्रवेश किया इसके बाद कड़ी मशक्कत कर फायर कर्मियों ने आग पर काबू पालिया लेकिन इस अगनी कांड में कितना नुकसान हुआ है अब इस बात का पता नहीं चल सका है आगरा से परविंदर राजपूत की रिपोर्ट इसके अतरिक्त जो है कि हमारे यह राम वरात है तो उसमें अन्य जन्पतों से ड्यूटी यूदि जूटी जू गाड़ी आयूती वह लगी है इसके साथ इसका एरफॉर्स की गाड़ी यह मदद के लिए मंगाए गहीं तो अभी आग कंट्रोल है लेकिन पूर्ण रूप से बुजी नहीं है तो अभी आग के कारणों के विशे में या नुक्सान के विशे में अभी बता जाना इस संब्ग लेगे लगबक 5 बजे की सुचना है पाँच बजे की अच्छा यह रही है इस पर क्या अधो यह अनो सी इस तरही है यह सब जाज का विशे है यह बाद बाद अनकरी करेंगे चीक